गुड मॉर्निंग बच्चों। अक्टूबर का सिलेबस, अक्टूबर मंथ का सिलेबस अब शुरू करेंगे। पाठ ग्यारह, पाठ का नाम है सत्य बसाएँ। ये एक कविता है, ध्यान से पढ़ना है, मैं पढ़ रही हूँ। आओ इस धरती को स्वर्ग बनाएँ, अपने जीवन को सदा सत्य बसाएँ। जीवन हमें मिला बड़ा अनमोल, इसमें सच्चाई का रंग घोल। हितकर सत्य वचन ही बोल, सत्य को अपना आदर्श बनाएँ, अपने जीवन में सदा सत्य बसाएँ। इस लेसन में पढ़ा बताया गया है, इस कविता में बताया गया है, आओ इस धरती को स्वर्ग बनाएँ। आओ हम सब मिलकर इस धरती को स्वर्ग बनाएँ। अपने जीवन में सदा सत्य अपनाएँ। अपने जीवन में हमेशा सत्य को, सच को अपनाना चाहिए। जीवन हमें मिला बड़ा, हमें जीवन बड़े अनमोल मिला है। अनमोल मतलब जिसका कोई मूल्य ना हो, जिसमें सच्चाई का रंग, और इस जीवन में हमें सच्चाई का रंग घोलना चाहिए, मतलब हमेशा सत्य बोलना चाहिए, हमेशा सच बोलना चाहिए। हित कर सत्य वचन ही बोल, हमेशा हित कर मतलब भलाई के लिए सत्य बो, वचन बोलना चाहिए। सत्य को अपना आदर्श बनाए, सत्य को अपना आदर्श बनाना चाहिए और सदा जीवन में सदा सत्य, सदा सच बोलना चाहिए। समय बहुत कम है अपने पास, हमारे पास समय बहुत कम है। अतः बनो नहीं इच्छा के दास, अपनी इच्छा के, अपने तृष्णा के, अपनी इच्छा के दास नहीं बनना चाहिए। सदा मन में रह, भरा रहे उल्लास, हमेशा मन में खुशी भरनी चाहिए, हमेशा खुशी रहनी चाहिए, अपने मन को प्रसन्न रखना चाहिए। परोपकार को ही आधार बनाए, दूसरों की भलाई। परोपकार का मतलब होता है दूसरों की भलाई, इसका मतलब क्या है? परोपकार, दूसरों की भलाई हमेशा करनी चाहिए। अपने जीवन में सदा सत्य बसाएं, अपने जीवन में हमेशा सच बोलना चाहिए। सत्य ही शिव है, सत्य ही सुंदर, सच ही, सच बोलना ही शिव है और सच बोलना ही सुंदर है। फंसो नहीं कभी माया के अंदर, कभी माया के अंदर, मोह माया के अंदर कभी फंसना नहीं चाहिए। बैठो अपने मन मंदिर के भीतर, अपने मन के अंदर बैठो, अपने मन को देखो। उर में सत्य निष्ठा को लाए, अपने हृदय में हमेशा सच को लाएं। अर्थात क्या हुआ? हमेशा सच बोलें, अपने जीवन में सदा सत्य बसाएं, हमेशा अपने जीवन में सदा सत्य बोलना चाहिए। अब इस लेसन के हैं शब्दार्थ। सदा मतलब हमेशा, अनमोल जिसका मूल्य न हो, परोपकार दूसरों की भलाई, माया कपट भ्रम, उल्लास खुशी, शिव कल्याणकारी, उर हृदय, निष्ठा दृढ़ निश्चय। अब ये लेसन को आपके कठिन शब्द शब्दार्थ आपको अपनी नोटबुक में करना है, एक पेज सुलेख लिखना है। धन्यवाद।